दोस्तों, आज आपके साथ एक ऐसे अनाज के बारे में जानकारी शेयर कर रही हूँ जो कि शाकाहारी खाने में बहुत ही पौष्टिक आहार माना जाता है। प्रोटीन से भरपूर होता है और ढेर सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं इस काले चने में। यदि एक मुट्ठी काला चना आप खाते हैं ना दोस्तों, तो आप कई बीमारियों से बच सकते हैं। यदि आपको चश्मा लगा है तो आपका चश्मा उतर जाएगा, क्योंकि इन चनों में भरपूर मात्रा में पोषक तत्व होते हैं। विटामिन ए से भरपूर होता है, हमारी आँखों की रोशनी को तेज करता है। आपके शरीर में यदि कमजोरी है तो शरीर की कमजोरी दूर होगी, आप ताजगी और फुर्ती महसूस करेंगे अपने आप में। भरपूर मात्रा में चने में कैल्शियम होता है, हड्डियाँ मजबूत होती हैं, जोड़ों के दर्द, हड्डियों की कमजोरी से हमें आराम दिलाता है चने का सेवन। जो डायबिटिक हैं, जिन्हें मधुमेह की बीमारी है दोस्तों, उन्हें भी एक मुट्ठी चने का सेवन जरूर करना चाहिए। तो चने का इस्तेमाल कैसे करना है, सबसे पहले इन साबुत चने को आपको अच्छी तरह से पानी से धो लेना है। पानी से धोने के बाद आप कम से कम दो बार इसे साफ पानी से धो लें, उसके बाद ही आपको इन चने का इस्तेमाल करना है। हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाता है, हमारी शरीर में ताकत आती है, हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। हाथ पैरों में, कमर में जो दर्द रहता है, कमजोरी रहती है दोस्तों, खून की कमी हो चाहे मोटापा हो, ये सारी चीज़ें दूर होती हैं। जो लोग वज़न को कम करना चाहते हैं उन्हें भी पानी में भीगे हुए चने और चने के पानी का सेवन जरूर करना चाहिए दोस्तों। पोषक तत्वों का भंडार है चने में, भरपूर मात्रा में फाइबर होता है। एक मुट्ठी पानी में भिगा हुआ चना आप खाएंगे तो लंबे समय तक आपका पेट भरा रहेगा, भूख कम लगेगी, वज़न को कम करने में आसानी होगी। और उसी तरह से चने का जो पानी होता है वो भी बहुत ज़्यादा पौष्टिक होता है, पोषक तत्वों का भंडार है। आप ये जो चने रात भर पानी में भीग चुके हैं, आप देख रहे हैं, आप चाहें तो इन्हें अंकुरित कर सकते हैं, इन्हें स्प्राउट भी कर सकते हैं। स्प्राउट करने के लिए आपको क्या करना है, इन चने को अलग से छान लें और इस पानी को तो आपको पी लेना है, पानी को फेंकना नहीं है। और इन चने को चबा चबा कर खाएं। अंकुरित करने के लिए कुछ चने को कपड़े में बांधकर पोटली बनाकर आप रख दें, सात से आठ घंटे में ही इसमें अंकुरण निकल जाता है, स्प्राउट हो जाते हैं। और जब चना स्प्राउट हो जाता है तो वो और भी ज़्यादा न्यूट्रिशियस हो जाता है और भी ज़्यादा ताकतवर हो जाता है। एक मुट्ठी अंकुरित चना, अंकुरित मूंग, अंकुरित मसूर, ये चीज़ें हमें ज़रूर खाना चाहिए दोस्तों। और इसका असर यदि हम अच्छी चीज़ें खाते हैं, सेहतमंद चीज़ें खाते हैं दोस्तों, तो इसका प्रभाव हमारे स्वास्थ्य के साथ ही साथ हमारे सौंदर्य पर भी पड़ता है। हमारी त्वचा में चमक आती है, हमारी स्किन अच्छी ग्लोइंग स्किन होती है, हमारे बालों का झड़ना बंद होता है, हमारे चेहरे पर फोड़े फुंसी का उगना भी बंद होता है। बालों का झड़ना बंद होगा, बाल काले घने लंबे होंगे। हेल्दी चीज़ खाने से उसका फ़र्क हमारे सौंदर्य पर भी पड़ता है। तो ये चने देख सकते हैं आप, मैंने पानी निकाल दिया है चने का, इस पानी को नहीं फेंके, बहुत हेल्दी होता है। इसीलिए चने को रात भर सोक करने से पहले, भिगाने से पहले आप इसे दो बार पानी से धो लें। उसके बाद ही इस चने के पानी का आपको इस्तेमाल करना है, ताकि किसी तरह का चने में कोई भी गंदगी ना रहे, धूल ना रहे। इससे मैंने भी दो बार पानी से धो लिया था, रात भर भिगा दिया था। सुबह उठकर मैंने चने के पानी को छान कर ग्लास में रख लिया है और चने आप देख रहे हैं बढ़िया अच्छे फूल चुके हैं। अगर मैं इन्हें छन्नी से ढाँक कर भी रख दूंगी, किसी भी जालीदार टोकरी में रख दें आप, ये दस, आठ से दस घंटे में इसमें अंकुरण निकल जाएगा। गर्मी के मौसम में अनाज जो होते हैं दोस्तों बहुत जल्दी स्प्राउट होते हैं। ठंड के मौसम में अनाज में अंकुरण आने में या अनाज को अंकुरित करने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है। अगर आप इन चने को कच्चा खा रहे हैं दोस्तों तो दो छोटी चम्मच या ज़्यादा से ज़्यादा तीन छोटी चम्मच से ज़्यादा नहीं खाना। यदि कच्चा खा रहे हैं तो कच्चा खाने के लिए दोस्तों ये अंकुरित हो जाए, आप इसे कच्चा ऐसे ही खा सकते हैं। थोड़ा सा टेस्टी बनाने के लिए आप इसमें थोड़ा सा नमक, काली मिर्ची, नींबू, टमाटर, प्याज, ककड़ी, खीरा, कुकुम्बर, ये सारी चीज़ें बारीक काट कर डालें डालें और खाएं। जो लोग वज़न कम करना चाहते हैं एक कटोरी काले चने को ज़रूर खाएं दोस्तों, ये इतना फ़ायदेमंद है। यदि आप इसे थोड़ा ज़्यादा खाना चाहते हैं तो थोड़ा सा पका लें। किसी भी अनाज को बहुत ज़्यादा हमें कच्चा नहीं खाना चाहिए। आप चाहें तो थोड़ा सा भाप दे दें, स्टीम दे दें आप इसे हल्का सा, ताकि थोड़ा सा पक जाए, फिर आप इसे एक कटोरी भी खा सकते हैं। आप कुछ दिन लेकर देखें, एक सप्ताह सेवन करके देखें, आपको अंतर महसूस होगा। डायबिटीज़ की बीमारी जड़ से समाप्त होगी। वज़न कम करना चाहते हैं तो वज़न बहुत तेज़ी से आपका कम होगा। दिल की बीमारी है तो भी आप इसे ज़रूर खाएँ दोस्तों। कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है और आपके दिल को मजबूत रखता है चना। दूसरी चीज़ है दोस्तों मूंग, साबुत मूंग लिया है। तो ये कुछ ऐसे अनाज हैं जिनका हमें समय-समय पर सेवन जरूर करना चाहिए। आप चने का पानी पी सकते हैं, आप अंकुरित मूंग खा सकते हैं, ये सारी चीज़ें बहुत फ़ायदेमंद है दोस्तों। कुछ अनाज ऐसे होते हैं जिन्हें हमें रोज़ अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए। कभी आपने अंकुरित चना खा लिया, अंकुरित मूंग खा लिया, इसे खड़ा मूंग भी कहते हैं दोस्तों, और आयुर्वेद में खड़े मूंग का बहुत ज़्यादा महत्व है दोस्तों। इसे खाने से मधुमेह की बीमारी बहुत हद तक के कंट्रोल में आ जाती है, क्योंकि ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में आता है मूंग खाने से। इसे भी पानी में भिगाने से पहले आप एक से दो बार साफ पानी से इसे धो लें। उसके बाद इसमें पानी भरकर रात भर भिगा कर रखें। रात भर में ये जो मूंग है अच्छी तरह से फूल जाएंगे पानी में, और सुबह आपको छान कर आप चाहें तो इसका पानी पी सकते हैं और मूंग को चबा चबा कर खाएं। दो से तीन चम्मच पानी में भीगे हुए मूंग को चबा चबा कर जरूर खाएं। ज़्यादा खाना चाहते हैं दोस्तों नाश्ते के रूप में तो आप इसे थोड़ा सा भाप में, स्टीम में पका लें और फिर खाएं।
इसे खाने से हमारा पेट अच्छा रहता है, कॉन्स्टिपेशन की समस्या दूर होती है, भरपूर मात्रा में प्रोटीन होता है, हाई फाइबर होता है, पोषक तत्वों का भंडार है। अंकुरित मूंग, अंकुरित चना, ये सारी चीज़ों को अपने रोज़ के खाने में ज़रूर शामिल करें। आप अंकुरित मसूर की दाल भी इसमें ले सकते हैं, ये इतनी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और साथ ही साथ इसे खाने से हमारी इम्यूनिटी बढ़ती है, हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, हमारी आँखों की रोशनी को तेज करता है मूंग का सेवन। बहुत सी बीमारियों के लिए फ़ायदेमंद है दोस्तों, इसे अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। ऐसा कहा जाता है कि नॉन वेज से दस गुना ज़्यादा ताकतवर है ये खड़ा मूंग, साबुत मूंग, इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ड्राई फ्रूट से ज़्यादा पौष्टिक होता है दोस्तों, तो ज़रूरी नहीं कि हम बहुत महंगी चीज़ें खाएंगे तो ही हमारे शरीर को इतने सारे न्यूट्रिएंट्स और विटामिन मिलेंगे और हम हेल्दी रहेंगे। कम पैसा खर्च करके भी हम बहुत सी हेल्दी चीज़ें खा सकते हैं, अपने शरीर को स्वस्थ रख सकते हैं, अपने सौंदर्य को हम बनाकर रख सकते हैं। और साथ ही साथ इसमें इतने विटामिन मिनरल होते हैं जो कि हमारे शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसमें इतना ज़्यादा मूंग में आयरन होता है, खून की कमी को दूर करता है। जो लोग एनीमिक है, जिनका हीमोग्लोबिन कम है, उन्हें भी अंकुरित मूंग, अंकुरित चना जरूर खाना चाहिए। भरपूर मात्रा में मूंग में भी विटामिन ए होता है, हमारी आंखों की रोशनी को तेज करता है। जिन्हें चश्मा लगा है उन्हें भी ज़रूर खाना चाहिए। अंकुरित मूंग चने में भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है जो कि हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। और साथ ही साथ साबुत मूंग में ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है, इसे खाने से लंबे समय तक हम जमा बने रहते हैं, हमारे चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं आती, रिंकल्स नहीं आते, हमारे चेहरे को खूबसूरत बनाते हैं ये अंकुरित अनाज। इसे अपने आहार में, अपनी डाइट में आप लोग ज़रूर शामिल करें दोस्तों। आप नाश्ते में लें, आप इनका चीला बना के लें, आप चाहे तो इनकी दाल बना कर लें, आप चने की सब्ज़ी बना कर ले सकते हैं, मूंग की दाल बना के, जो आपको तरीका अच्छा लगे उस तरीके से आप इसे खाएं और अपने आहार में इसे ज़रूर शामिल करें। बहुत से लोग खिचड़ी बनाते हैं, उसमें भी साबुत मूंग डालते हैं। दोस्तों अपने खाने पीने का हमें ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। जितना हेल्दी, जितना अच्छा फूड हम लेते हैं दोस्तों, उसका प्रभाव हमारे स्वास्थ्य पर, हमारी सुंदरता पर भी पड़ता है। और मूंग, साबुत मूंग बहुत ही सुपाच्य होती है, आप इसका सूप बनाकर ले सकते हैं। तो जो भी तरीका अच्छा लगे आप ले सकते हैं और इससे आपकी सुस्ती, थकान, हाथ पैरों का दर्द और जोड़ों के दर्द से आपको तुरंत ही आराम मिलेगा, राहत मिलेगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।